हेलो गाइस, मैं हूं सर्वेश और आप देख रहे हैं New Step. दोस्तों बात करेंगे आज सीएससी के टॉप फाइव सर्विस के बारे में, जिसे सभी वीएलई को लगभग अपने सीएससी सेंटर पर ट्राई करना चाहिए कि इन सुविधाओं को वो सिटीजन्स तक पहुंचाएं, क्योंकि इन सुविधाओं में कस्टमर हमेशा बने रहते हैं आपके पास और इसमें कस्टमर ज्यादा होने की भी संभावना होती है। तो आज ऐसे पांच सर्विसेज के बारे में हम बात करेंगे जिसमें आपको अच्छा मुनाफा भी होगा आपके कॉमन सर्विस सेंटर से। अगर आप इन पांच सर्विस को अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर उपलब्ध करवा ले जाते हैं तो आपके कॉमन सर्विस सेंटर का इनकम पचास हजार प्लस महीने का लगभग हो जाएगा ओवरऑल, क्योंकि सभी सर्विसेज में आपको नियमित रूप से ग्राहक मिलते रहेंगे और ये सर्विसेज जिन भी कॉमन सर्विस सेंटर पर चल रहे हैं उन सभी कॉमन सर्विस सेंटर का इनकम अच्छा हो रहा है। जैसे कि मैं खुद भी इन सभी सर्विस को यूज करता हूं और काफी अच्छा इनकम कर पाता हूं हर महीने। मैं चाहता हूं कि आप भी इन सभी सर्विसेज को अपने सीएससी सेंटर पर उपलब्ध करवाएं जिससे आप भी मुनाफा कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं। बस आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें, क्योंकि ऐसे तमाम सारे इंफॉर्मेटिव वीडियो सीएससी से रिलेटेड, प्रिंटर से रिलेटेड या जो भी हमारे सीएससी वीएलई भाइयों को जिन भी चीजों की आवश्यकता होती है उससे रिलेटेड हम वीडियो लाते रहते हैं। मैं आपको एक और सूचना देना चाहूंगा, अगर आपको किसी भी टॉपिक पे कोई वीडियो चाहिए जो आप जिस टॉपिक पे आप कंफ्यूज हो रहे हो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, हम कोशिश करेंगे कि आपको उससे रिलेटेड वीडियो बना करके दें। तो आइए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। आपको अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर कोशिश करना चाहिए कि इंश्योरेंस की सेवाएं उपलब्ध करवा पाएं, क्योंकि इस सर्विस में क्या होता है कि आप जब किसी ग्राहक के कार का या मोटरसाइकिल का या उनका पर्सनल जीवन बीमा या हेल्थ इंश्योरेंस कुछ भी करके रखे होते हैं तो वो हर साल रिन्यूअल करवाना पड़ता है। तो आपके पास आपके कस्टमर की एक लिस्ट बन जाती है। ये लगभग सभी लोगों को किसी न किसी इंश्योरेंस की जरूरत होती है। मान लीजिए आपके ग्राहक के पास दो पहिया वाहन है, मोटरसाइकिल ही है, तो उन्हें मोटरसाइकिल का ही बीमा करवाना होगा। अब वो अगर थर्ड पार्टी भी बीमा करवाते हैं जिसका अप्रॉक्स मैं अनुमानित मैं मान रहा हूं एक राउंड फिगर में नौ सौ रुपए मान लो आप उनको चार्ज करते हैं, आठ सौ अठहत्तर रुपए समथिंग का बीमा होता है। मैं राउंड फिगर में नौ सौ रुपए की बात कर रहा हूं। इसमें आपका अप्रॉक्स मैं बोल रहा हूं कि हंड्रेड के आसपास आपका कमीशन बन जाता है। तो अगर एक ग्राहक आप मोटरसाइकिल का बीमा करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है थर्ड पार्टी बीमा करा करके रखना, अगर कोई कोई बंदा ये बीमा नहीं करवाता है और मोटरसाइकिल चलाता है और बाय the way किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, उसे किसी का डेथ हो जाता है, तो बहुत ज्यादा जुर्माना और हर्जाना कोर्ट के द्वारा उन्हें भरना पड़ता है। तो आप अगर अपने ग्राहक को समझाएंगे तो बिना टीपी के यानी कि थर्ड पार्टी बीमा के कोई भी मोटरसाइकिल नहीं चलाएगा। बहुत सारे पेपर की कटिंग आपको रोज देखने को मिल जाया करते हैं जिस पर कोर्ट के द्वारा आदेश किया जाता है कि बीमा इंपॉर्टेंट है। ऐसे तमाम सारे पेपर की कटिंग आप अपने मोबाइल के स्टेटस पे लगाएं, लोगों को जागरूक करें कि वो कम से कम थर्ड पार्टी का बीमा तो अपनी मोटरसाइकिल का करवा के ही चले, अन्यथा किसी भी दुर्घटना में उनको भरपाई करना पड़ेगा। तो उस केस में हर कोई बंदा ये बीमा जरूर करवाएगा और इनकी लिस्ट आप रख सकते हैं अपने पास, हर साल ये आपसे रिन्यूअल करवाने के लिए आएंगे। ये तो रही मोटरसाइकिल की बात। अगर बाय the way इसी जगह पर आप एक कार का इंश्योरेंस करते हैं और आप टीपी यानी थर्ड पार्टी के बजाय पैकेज पॉलिसी जनरेट करते हैं। किसी कार का मान लीजिए कोई कार है जो जिसका बीमा अप्रॉक्स मान लीजिए बीस हजार रुपए के आसपास का हो जा रहा है या पंद्रह हजार रुपए का हो जा रहा है, इसमें करीब दस परसेंट आपको कमीशन मिल जाता है। अगर आपने बाय the way किसी भी कार का बीमा किया, उसका अमाउंट बीस हजार रुपए जा रहा है, तो राउंड फिगर में आप दस परसेंट के हिसाब से ही मानेंगे। कभी कभी किसी किसी कंपनी में ज्यादा भी मिल जाता है, तो अगर आप दस परसेंट भी इसमें मानेंगे तो आपको दो हजार रुपए का इंस्टेंट कमीशन मिल जाता है आपके डिजिटल सेवा वॉलेट से ही। तो आप ही मुझे बताइए, अगर एक कार का बीमा केवल करने से आपको दो हजार रुपए का कमीशन मिल जा रहा है और आपके पास तमाम सारे ऐसे ग्राहक होंगे जिनके पास कार होगी, उनको आप कांटेक्ट करिए अपने क्षेत्र में, उनसे मिलिए कि सर जब भी बीमा कराना होगा आप हमारे थ्रू बीमा कराइएगा, हम सीएससी के सेंटर के माध्यम से इंश्योरेंस करने का काम करते हैं। डेफिनेटली आपको ग्राहक मिल जाएंगे। अगर आपके पास दस पांच कस्टमर शुरुआत में मिल जाते हैं तो उनका आप लिस्ट बना सकते हैं, नेक्स्ट ईयर आप उन्हें फिर से रिन्यूअल के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर वो पैकेज पॉलिसी यानी कि फर्स्ट पार्टी नहीं करवाते हैं पैकेज पॉलिसी, तो वो टीपी तो उनको जरूर कराना पड़ेगा। टीपी में भी आप इनकम कर सकते हैं, चाहे वो कार का पॉलिसी हो चाहे वो बाइक का पॉलिसी हो। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि रोड पे चलना है तो इंश्योरेंस करवा के ही चलना है। साथ में आपका जब किसी भी ग्राहक का आपने मोटर इंश्योरेंस कर दिया, आप उनको समझाइए कि सर आप अपना आप लाइफ इंश्योरेंस में उनका इंश्योरेंस कर दीजिए, कन्विंस करने की जरूरत है अपने ग्राहकों को, तो आपको इंश्योरेंस का काम मिलना स्टार्ट हो जाएगा जिसमें आपको अच्छा कमीशन मिल जाएगा। ये सर्विसेज आप सीएससी पोर्टल पे जाकर के कर सकते हैं। एक बार देख लेते हैं गाइस, आप अपने सीएससी पोर्टल पर आ जाएंगे और आप ऊपर ही देखेंगे आपको यहाँ पे इंश्योरेंस का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इंश्योरेंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखेंगे कि इंश्योरेंस के सारे स्कीम यहाँ पे इंश्योरेंस के सारे यहाँ पे कॉलम्स बने हुए हैं, यहाँ पे इंश्योरेंस के सारे ऑप्शन हैं। आप इनमें से मोटर इंश्योरेंस कर सकते हैं, बाकी जितने भी इंश्योरेंस होते हैं इंश्योरेंस टाइप सारे दिए हुए हैं। आप मोटर मोटर इंश्योरेंस कॉम्प्रिहेंसिव कर सकते हैं, थर्ड पार्टी कर सकते हैं। मान लीजिए आप थर्ड पार्टी पे क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे बहुत सारी कंपनियां हमें मिल जा रही हैं, हम किसी भी कंपनी पे जाके इंश्योरेंस इशू कर सकते हैं। अगर आपके ग्राहक की नीड है कि वो बजाज अलियांज से कराएंगे तो आप बजाज अलियांज पे चले जाइए। अगर आपके ग्राहक कह रहे हैं कि सर हमें H D F C Ergo से कराएंगे, आप H D F C Ergo से करके दीजिए। अगर आपके ग्राहक का नीड है कि वो रिलायंस से कराएंगे, आप रिलायंस से करके दीजिए। आपके पास तो भैया सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। अगर आप किसी सिंगल कंपनी के एजेंट होते तो ये सर्विस नहीं दे पाते, आप रिलायंस के एजेंट होते तो सिर्फ रिलायंस का बीमा कर पाते, लेकिन आप सीएससी के वीएलई हैं, आप तो किसी कंपनी का बीमा कर सकते हैं क्योंकि आपके पास सारी कंपनियों का ऑप्शन है। तो इस तरह से इंश्योरेंस का सर्विस आप दीजिए अपने सीएससी सेंटर पे और इससे आप अच्छा इनकम कर पाएंगे। अब बात करेंगे हम दूसरे सर्विस के लिए। तो गाइस आप जानते हैं आजकल सभी लोगों को आयुष्मान कार्ड की जरूरत होती है। आयुष्मान कार्ड पे अगर आप काम करते हैं तो इसमें भी आपको सीएससी की तरफ से भी कमीशन दिया जाता है, आप कस्टमर से भी पैसे लेते हैं।
कभी जैसे उनको रीप्रिंट कराना है उसका चार्ज होता है जो वॉलेट से आपको कमीशन भी मिलता है। तो इसमें भी काम करके आप अच्छा इनकम कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने सीएससी पोर्टल पर चले जाएंगे, आयुष्मान सर्च करेंगे, आयुष्मान पोर्टल आपको मिल जाएगा और वहां से आप इसका सर्विस दे सकते हैं। इसके लिए सिंपल आपके पास एक फिंगरप्रिंट डिवाइस होनी चाहिए जिससे आप कस्टमर को ऑथेंटिकेट कर पाएंगे। ये सर्विस अगर आप अपने ग्राहक को देना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, सिंपल अप्लाई कर देना है इसके लिए आपको, और फिर सिंपल आपको कांटेक्ट विथ डी एम यानी कि डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से आपको कांटेक्ट कर लेना है। अपने डी एम को बोल देना है, सर मैं आयुष्मान कार्ड पे काम करना चाहता हूं, मेरा पोर्टल एक्टिव करा दीजिए। आपका पोर्टल छह सात दिनों के अंदर एक्टिव हो जाएगा, उसके बाद आप आयुष्मान कार्ड पे काम कर पाएंगे। इसमें ये एक अच्छी सर्विस है, इसके लिए हमेशा ग्राहक आपके पास आते हैं क्योंकि इसमें आप जानते हैं आयुष्मान भारत योजना है जो कि प्रधानमंत्री जी ने चलाया है। इसमें पांच लाख तक का मुफ्त इलाज है। किसी भी ग्राहक को आपके कोई भी बीमारी हो जाता है जिसका इलाज वो नहीं करवा पा रहे हैं, उनके पास पैसे नहीं है और उनके पास अगर आयुष्मान कार्ड है तो किसी भी हॉस्पिटल में जाकर पांच लाख रुपए तक का मुफ्त में इलाज करवा सकते हैं। तो इतना जब आप उनको फायदा बताएंगे तो हर कोई बंदा आयुष्मान कार्ड बनवाने के लिए आपके सीएससी सेंटर पर आ ही जाएगा। वैसे बहुत सारे लोगों के आयुष्मान कार्ड बनाए जा चुके हैं, फिर भी किसी का आयुष्मान कार्ड नहीं बन पा रहा है। उससे रिलेटेड अगर आपका कोई इशू है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, हम उस पर कोई ना कोई वीडियो आपको देने की कोशिश करेंगे। तो इस तरह से आयुष्मान कार्ड में आप काम करिए। तो गाइस सीएससी के एक और सर्विस के बारे में बात करते हैं, सीएससी ई डिस्ट्रिक्ट सर्विस। ये बहुत अच्छा सर्विस है जो कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से दिया जाता है। ये ई डिस्ट्रिक्ट सर्विस होता है जो कि आपके स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा स्टार्ट करवाया जाता है और ये ई डिस्ट्रिक्ट सेवाएं होती है। इसमें आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाना, इनकम सर्टिफिकेट बनाना और कास्ट सर्टिफिकेट बनाने के साथ साथ और बहुत सारे सर्विसेज इसमें उपलब्ध होता है, जैसे कि किसी का वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन या तमाम सारे जो हैंडीकैप के सर्टिफिकेट होते हैं, इन सब चीजों को बनाने के इसमें ऑप्शन हमें मिल जाते हैं और इसे आप आवेदन कर सकते हैं अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में जा करके। आपको अपना डिजिटल सेवा पोर्टल लॉगिन कर लेना है, सर्च बार में जाना है और आपको ई डिस्ट्रिक्ट सर्विस सर्च करना है। उसमें आप जिस स्टेट के रहने वाले हो उस स्टेट से आप आवेदन करेंगे और इसके लिए आपको अपने सीएससी डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से कांटेक्ट करना होता है। यहाँ पे मैंने लिख रखा है apply and contact with D M, यानी डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के साथ आप कांटेक्ट करेंगे और फिर डिस्ट्रिक्ट मैनेजर इसके लिए अप्रूवल करेंगे। और आपको हम बताना चाहेंगे आपके गांव में सिर्फ एक व्यक्ति को यानी कि एक वीएलई को ही ये सेवा देने का मौका मिलता है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि आपने आवेदन किया तब तक किसी दूसरे को अलॉट हो गया, तो उस केस में आपको नहीं मिल पाएगा। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर बाय the way ऐसा केसेस आपके साथ भी है तो आप अपने आसपास के गांव में देखिए, किसी न किसी गांव में वैकेंट सीट होगा, वहां से आप आवेदन कर दीजिए और आपको फिर ये सेवा देने का मौका मिल जाएगा। और फिर आप आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र बनाने की आईडी आपको मिल जाएगी और इसमें आप अच्छा इनकम कर पाएंगे अपने कॉमन सर्विस सेंटर का। अब बात करते हैं हम सेकंड सर्विस की।
ये बहुत अच्छा सर्विस है जो बैंकिंग सर्विस होता है कॉमन सर्विस सेंटर में, क्योंकि जब आपको डिजिटल सेवा पोर्टल का आईडी मिल जाता है और उसके बाद आपको जरूरत होता है कि आपके पास जो ग्राहक आ रहे हैं उनके बैंक अकाउंट से पैसे निकालने या डिपॉजिट करने का काम या उनका कहीं पैसा भेजना है, इन सब से रिलेटेड बहुत सारे ग्राहक आपको मिलने लगेंगे। आपके पास आएंगे लोग कि सर मेरा पैसा निकाल दीजिए, तो आपके पास जैसे ही डिजिटल सेवा पोर्टल आपको मिल जाता है तुरंत आपको डिजी पे मिल जाता है। इसमें आपको कोई आवेदन नहीं करना होता है, सिंपली आपको अपने कंप्यूटर का सिंपली आपको विंडो वर्जन का डिजी पे डाउनलोड कर लेना है या एंड्रॉइड वर्जन का डिजी पे डाउनलोड कर लेना है। अगर आप डिजी पे एंड्रॉइड वर्जन डाउनलोड करते हैं तो आपके मोबाइल फोन में आप इंस्टॉल कर लेंगे। अगर आप डेस्कटॉप वर्जन यानी कि विंडोज के लिए आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप डेस्कटॉप में अपने इंस्टॉल कर लेंगे। और इसके लिए आपको एक फिंगरप्रिंट डिवाइस की जरूरत पड़ेगी, जिससे जो भी ग्राहक आपके पास आएंगे आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम का वो लाभ उठा पाएंगे। वो अपना अंगूठा यानी अपना फिंगर लगाएंगे आपके फिंगरप्रिंट डिवाइस पे, आधार नंबर डालेंगे और उससे उनके अकाउंट से जो पेमेंट होगा वो डिडक्ट होकर के आपके डिजी पे वॉलेट में आ जाएगा। और जब आपके डिजी पे वॉलेट में आ जाएगा आप ये पेमेंट अपने खाते में ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन डिजी पे सर्विस तो आपको ऐसे ही मिल जाता है जैसे आपको डिजिटल सेवा पोर्टल मिलता है, लेकिन इससे अच्छी सर्विस आप दे सकते हैं क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में बहुत सारे सर्विसेज होते हैं, जैसे ग्राहकों को लोन देना, ग्राहकों का बैंक में खाता खोलना, ग्राहकों को, को क्रेडिट कार्ड दिलवाना, तमाम सारी सर्विसेज जितनी भी बैंकिंग की सर्विसेज हैं वो सब कुछ आप मुहैया करा सकते हैं अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर। उसके लिए आपको सीएससी का बैंक बीसी सर्विस एक्टिवेट करना होगा और ये आपको आवेदन करना होगा। इसके लिए आप सीएससी का डिजिटल सेवा पोर्टल खोल लेंगे और सर्च में जाकर के बैंक मित्रा पोर्टल सर्च करेंगे और वहां पे जाएंगे। मेरे और भी वीडियो है जिसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, आप उसे देख करके आराम से आवेदन कर ले जाएंगे। आपको सर्च होकर के एक पोर्टल आ जाएगा, उस पोर्टल में जाकर के आप आवेदन कर देंगे। इस बैंकिंग सर्विस लेने के लिए आपके पास एक सर्टिफिकेट होना चाहिए, I I B F certificate. I I B F certificate आपको कैसे मिलेगा इसका भी मेरा एक वीडियो है, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप उसे भी देख सकेंगे। और ये सर्टिफिकेट आपको आवेदन करने के लिए आपके सीएससी पोर्टल में ही ऑप्शन मिल जाएगा, वहां से आप आवेदन कर देंगे। आपके आसपास किसी सीएससी पे जिनके यहाँ सीएससी एकेडमी सेंटर चल रहा होगा वहां पे जाएंगे, इसका एग्जाम हो जाएगा और आप क्वालिफाई कर लेंगे। और आपको ये सब क्वालिफाई करने के बाद जब आपका बीसी पॉइंट के लिए आप आवेदन कर चुके हो, उसके बाद आपको अपने सीएससी डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से भी बात करना है इसके अप्रूवल के लिए, और साथ में आपको उन उन बैंक मैनेजर से कांटेक्ट करना है जिस बैंक के लिए बीसी के लिए आपने आवेदन किया है, क्योंकि दोनों हैंड से ये अप्रूवल जब हो जाएगा तभी आपको बीसी अलॉटमेंट मिलेगा। जब आपके पास बीसी अलॉटमेंट हो जाएगा तो फिर आप किसी भी ग्राहक का खाता भी खोल सकेंगे, उनके अकाउंट से लेन देन का काम कर पाएंगे। अगर आपको एच डी एफ सी बैंक का बीसी पॉइंट मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि मैं तो H D F C B C हूं और मुझे एच डी एफ सी से जो है अवार्ड भी मिल चुका है क्योंकि मैंने अच्छा काम किया है। तो आप भी अगर आप अच्छा काम करेंगे तो आपका इनकम भी होगा, साथ साथ में आपको तमाम सारी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। आपको मैं बताऊं कि सैलरी से ज्यादा इनकम आप कर सकते हैं। इसमें आपको ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट का कमीशन मिलता है आप किसी भी लोन प्रोडक्ट में काम करते हैं तो। जैसे कि मैंने एक कमर्शियल व्हीकल का लोन किया था जो छियानवे लाख का था, उसमें मुझे ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट का कमीशन मिला। एक ही व्हीकल में एक ही गाड़ी का लोन किया मैंने और उसमें मुझे लगभग पचास हजार रुपए के आसपास का कमीशन आ गया। तो आप सोचिए कि आप जब लोन डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करेंगे तो आप अच्छा इनकम कर पाएंगे। यानी अगर आपके पास सीएससी का डिजिटल सेवा पोर्टल है, जब तक आपके पास बैंकिंग सर्विस नहीं स्टार्ट होती है तब तक आप डीजी पे का काम करिए, लेकिन आप लगे रहिए, आपका बीसी पॉइंट अप्रूव हो जाएगा। इसके लिए आप अच्छे से अच्छा ट्रांजेक्शन डीजी पे में करते रहिए और डिजिटल सेवा पोर्टल में भी ट्रांजेक्शन करते रहिए। जब दोनों जगह आप ट्रांजेक्शन करते हैं तो फिर सीएससी को भी लगता है हाँ ये बंदा काम करने वाला है, इसे बीसी पॉइंट अलॉट कर देना चाहिए। और महीने में आपके कम से कम सौ ट्रांजेक्शन डिजिटल सेवा पोर्टल पे हो और सौ से ही ज्यादा ट्रांजेक्शन आपके डीजी पे में ही हो, कंफर्म है आपको बीसी पॉइंट का अलॉटमेंट मिल जाएगा। बस आपको अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से को भी उनको भी कन्विंस करना है, उनसे भी आप रिक्वेस्ट करना है कि सर मेरा अप्रूव करा दीजिए, और जिस बैंक के लिए आपने आवेदन किया है उन बैंक पे भी जाकर के आपको अप्रूवल के लिए बोलना है, मैनेजर सर को आपको रिक्वेस्ट करना है कि सर मेरा अप्रूव करा दीजिए, आपका अप्रूवल हो जाएगा। इस तरीके से मैंने भी अप्रूव कराया है। गाइस अब बात करते हैं सीएससी के नंबर वन सर्विस के बारे में, सीएससी आधार यूसीएल सेंटर। सभी वीएलई परेशान होते हैं कि उन्हें आधार यूसीएल सेंटर मिल जाए। ये सर्विस कैसे मिलता है, कैसे इनेबल होता है आपके कॉमन सर्विस सेंटर पर, इसकी पूरी प्रक्रिया जानते हैं। और इसमें अभी आपको अच्छा कमीशन मिलता है क्योंकि इसके लिए ग्राहक हमेशा आपके पास आते रहते हैं। आप ही बताइए मुझे, इतने सारे करोड़ों आधार बने हुए हैं, सब में अपडेशन की जरूरत है। किसी के नेम में करेक्शन है, किसी के एड्रेस में करेक्शन है, किसी लड़की की शादी हुई एक जगह से दूसरी जगह ससुराल गई, फादर का नाम हटा करके हस्बैंड का नाम लगाना है, एड्रेस चेंज करना है, तो ये प्रक्रिया हमेशा लगा रहने वाला है। तो इसमें काम की कमी कभी आने वाली नहीं है। तो अगर आपको ये सर्विस मिल जाता है तो आपके यहाँ ग्राहकों का आना लगा रहेगा, आपके पास ग्राहकों की कमी बिल्कुल नहीं होगी। तो इसमें आपको एक आधार अपडेट करने में अप्रॉक्स मैं यहां बता रहा हूं थर्टी थ्री रुपीज का कमीशन गवर्नमेंट के साइड से, यानी कि सीएससी पोर्टल से ही आपको इंस्टेंटली मिल जाता है एक आधार अपडेट करने में। तो आप इसमें अच्छा इनकम कर सकते हैं और सभी वीएलई परेशान होते हैं कि उनको ये चीजें मिल जाएं, लेकिन ये तभी मिलेगा आपको जब आप अच्छा ट्रांजेक्शन करेंगे अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पर, डीजीपे में। और इसको उपलब्ध कराने के लिए आपको आपको क्या करना होगा, टू अवेल this service, मतलब ये सर्विस अगर आप अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर उपलब्ध कराना चाहते हैं अपने ग्राहकों के लिए, तो आपके पास सीएससी बैंक बीसी होना चाहिए। यानी मैंने अभी आपको बताया कि सीएससी बैंक बीसी कैसे मिलेगा, इसके पहले स्टेप में मैंने बताया। तो आपके कॉमन सर्विस सेंटर पर बीसी पॉइंट एक्टिवेट होना जरूरी है, तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसके साथ आपके पास होना चाहिए एनएसईआईटी का सर्टिफिकेट। एनएसईआईटी सर्टिफिकेट होता क्या है, जैसे जब हम बैंक सीएससी बैंक बीसी के लिए आवेदन कर रहे होते हैं तो हमसे एक एग्जाम लिया जाता है कि भैया तुम बैंकिंग के बारे में कुछ जानते हो, खाता के बारे में जानते हो, खाते कितने प्रकार के होते हैं, तो मैं हम बैंक का काम कैसे दे दें, तो उसके लिए एक एग्जाम लिया जाता है आई आई बी एफ।
और वो जब हम क्वालिफाई करते हैं तो हमें सीएससी बैंक बीसी अलॉट किया जाता है। उसी तरीके से एनएसईआईटी जो सर्टिफिकेट होता है, ये यूआईडी एक कंपनी को दे रखी है कि जो आधार ऑपरेटर बनाना चाहते हैं उनसे एक एग्जाम ले लो, और अगर वो एग्जाम क्वालिफाई करते हैं तो ही उन्हें हम सुपरवाइजर या ऑपरेटर बनाएंगे आधार अपडेट करने के लिए या आधार इनरोलमेंट करने के लिए। तो एनएसईआईटी एक सर्टिफिकेट है जो ये अप्रूव करता है कि आपको आधार के बारे में अच्छे से नॉलेज है, आप आधार मशीन अच्छे से चला सकते हैं, आप आधार इनरोलमेंट का काम कर सकते हैं या आधार में अपडेशन का काम कर सकते हैं। तो बीसी इसलिए चाहिए होता है सीएससी को क्योंकि बीसी उसी को मिलता है जिनका कैरेक्टर बिल्कुल सही होता है, उनका पुलिस वेरिफिकेशन भी होता है, यानी कि फ्रेश बंदे को सीएससी दे रही है यूसीएल का काम कि ताकि कोई करप्शन ना हो सके। तो बीसी वालों को सीएससी ये मानती है कि ये करप्शन नहीं करते हैं, इसलिए सीएससी बैंक बीसी होना चाहिए। साथ में एनएसईआईटी का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। ये दोनों जब आपके पास है तो आप इसे अप्लाई कर दीजिए। डिजिटल सेवा पोर्टल में जाइए, सर्च करिए सीएससी यूसीएल अप्लाई और सीएससी यूसीएल के लिए वहां से आप अप्लाई कर दीजिए। उसके बाद आप अपना डॉक्यूमेंट जो है वो सेंड कर दीजिए स्टेट हेड को अपने। आप जिस भी स्टेट के हो, यूपी के हो, किसी भी स्टेट के हो, आप अपने स्टेट हेड को ये डॉक्यूमेंट सेंड कर दीजिए। फिर आपके स्टेट हेड क्या करेंगे, इसे यूआईडीएआई को भेज देंगे आपका आईडी पासवर्ड क्रेडेंशियल बनने के लिए। जब आपका क्रेडेंशियल बन जाएगा, आपको मेल आ जाएगा। फिर आप अपने मशीन का व्यवस्था कर लीजिए, यानी कि लैपटॉप का आधार अपडेट करने के लिए fingerprint device, single fingerprint device, वो सभी सीएससी पे होता है। आपको एक आयरिस डिवाइस लेना होगा और छोटे छोटे डिवाइसेस हैं जिसका पूरा इसका आवेदन करने का क्या तरीका है, क्या प्रक्रिया है, इसके लिए मेरा स्पेशल वीडियो है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उसे देखकर पूरा आवेदन करने का तरीका सीख सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। तो आशा करता हूं आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलूंगा किसी और टेक्निकल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।